नमस्कार किसान भाईयों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे आशर 548 ट्रेक्टर के सभी फीचर्स और स्पेसिफिकेशन्स के बारे में अगर आप 45 HP से 50 HP स्रेणे में कोई अच्छा ट्रेक्टर खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें किसान भाईयों ये ट्रेक्टर कैई वेरियंट में मिलता है आप अपने काम के हिसाब से कोई सभी वेरियंट ले सकते हैं इस वीडियो में हम आपको इसके टॉप मॉडल का रिव्यू करके बताएंगे इस ट्रेक्टर में सामने की तरफ तेज रोसनी वाली और श्यांदार डिजाइन वाली हेड लाइट्स दी गई हैं जिनकी तेज रोसनी में आप रात के समय आसने से काम कर सकते हैं स्टाइलिस्ट टेल लेंप्स दिये गए है और पीछे की तरफ भी एक लाइट दी गई है जो रात के समय काम करने में काफी उपयोगी होती है फ्रेंट ग्रिल भी काफी सुन्दर डिजाइन की गई है आगे की तरफ हेवी बंपर भी दिया हुआ है जिससे भारी उपकरणों के साथ काम करते हुए ट्रेक्टर आगे से उठता नहीं है और यह ट्रेक्टर को सुरक्चित रखता है इस ट्रेक्टर में 12 वोल्ट वे 45 AH की ब अगे वाला एक्सल सीधा वे नोन एड़ेस्टेबल दिया गया है और यह काफी मजबूत होता है अगर आप सभी कंपनियों के ट्रेक्टरों वे करसी उपकरणों की कीमत से इत पूरी जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट www.tractorjunction.com पर जरूर विजिट करें और ट्रेक्टर जंक्शन का मोबाइल एप भी डाउनलोड करें इसके इंजिन की बात करें तो आईशर 548 ट्रेक्टर में तीन सिलेंडर और 48 HP की ताकत वाला इंजिन दिया गया है जिसके इंजिन डिटेड आर पिम 2200 दी गई है क्यूविक चम्ता 295 CC की दी गई है वोस अपनी का इन लाइन फ्यूल पंप दिया गया है आईशर 548 ट्रेक्टर में कॉंस्टेंट मैस और स्लाइडिंग मैस के कॉंबनेशन वाला ट्रांसमिशन दिया गया है जो साइड सिफ्ट होता है जिससे इसका प्लेट फार्म काफी चोड़ा वे खुला होता है और आपके प पर इसका बेज भी दिया हुआ है ब्रेक की बात करें तो आईशर 548 ट्रेक्टर में डिस्क ब्रेक और तेल में डूबे हुए ब्रेक का ओप्सन मिलता है आप अपनी जरूरत के हिसाब से चुन सकते हैं इनका कंट्रोल बहुत अच्छा होता है और ही चलते भी जादा है ब् आप इस ट्रेक्टर के साथ लोडर का काम करना चाते हैं तो ये होल दिये गए हैं जिनमें आसानी से लोडर फिट कर सकते हैं इसकी ड्राइविंग सीट काफी आराम धायक और एडजेस्टेबल दी गई है इसे आप इस लिवर की सायता से अपनी जरूरत के अनुसार एडज इसको बड़ी आसानी से एक हाथ से भी घुमा सकते हैं इससे आपके हाथ दुखेंगे नहीं जिससे आप लंबे समय तक बिना परिसानी के काम कर सकते हैं बाकी मोडल्स में मेकेनिकल वे पावर स्टेरिंग का उप्सन मिलता है इस्टेरिंग के पास ही हाथ की रेज दी गई इसकी पीटियो की बात करें तो इसमें 540 आर्पेम पर काम करने वाली लाइव पीटियो दी गई है साथ ही मल्टी स्पीड वे रिवर्स पीटियो की सुविदा भी दी गई है पीटियो को कंट्रोल करने का लिवर सीट के पास ही दिया हुआ है इसकी पीटियो पावर 40.8 HP की होती है साथ ही इसमें आपको फ्रंट पीटियों की भी सुविदा दी गई है जिसे आप एक साथ दो उपकरण भी चला सकते हैं इस ट्रेक्टर में 45 लीटर का डीजल टेंक दिया गया है और डीजल से पानी को अलग करने के लिए यहां वाटर सेपरेटर भी दिया हुआ है चा इसमें आप ट्रेक्टर से जुड़े कई संकेत रात में भी आराम से देख सकते हैं ट्रेक्टर पर चड़ने के लिए सुविदा जनक पायदान दिया गया है जिसे आप आसानी से ट्रेक्टर पर चड़ सकते हैं आपकी सुविदा के इसाब से इस ट्रेक्टर में मोबाइल ब्र Clapham भी दिया गया है ड्राइविंग सीट के पास ही पार्किंग ब्रेक दिये गए हैं और यहीं ट्रांस्पोर्ट लोग भी दिया गया है किसान भाईयों आईसर कंपनी लगतार 60 सालों से आपके लिए बेहतरी ट्रेक्टर बनाती आ रही है और कंपनी ने ट्रेक्टर पर भी इसका लोगो दिया हुआ है आईसर 548 ट्रेक्टर के हाइडूलिक सिस्टम की बात करें जिससे आप अपनी जमीन के इसाफ से उपकर अनसेट कर सकते हैं यहाँ ड्राफ्ट और पोजिसन कंट्रोल लिवर दिये गए हैं सिंगल डिस्टिब्यूटर वाल दिया गया है इस ट्रेक्टर में आगे वाले टायर 616 वे 7516 के उप्सन में मिलते हैं और पीछे वाले टायर 428 के साज में मिलते हैं इनमें सिलिपेज की समस्चा नहीं होती और ट्रेक्टर खेती वे डोलाई के सभी कामों में अच्छे पकड़ के साथ चलता है इस ट्रेक्टर के वजन वे डायमेंशन की बात करें तो इसका कुल वजन 2200 किलोग्राम होता है ट्रेक्टर के लंबाई 3540 एमेम की होती है चोड़ाई 1760 एमेम की है इसका वील बेस 1970 एमेम का है ग्राउंड कलेरेंस 380 एमेम का है और ब्रेक के साथ इसका टर्रिंग रेडियस 3750 एमेम का है तो किसान भाईयों ये था आईशर का शांदार और धंदार ट्रेक्टर आईशर 548 ये ट्रेक्टर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं किसी और ट्रेक्टर का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका नाम भी हमें कमेंट करके बताएं ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंती वाले बटन को जरूर दबाएं ट्रक्टर जंग्सन के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद